हाय गाइस, स्वागत है एक और नया वीडियो में। आज की इस वाले वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा और दिखाऊंगा ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में कैसे आप Registration कर सकते हो एज ए Optometrist। बहुत ही इजी है, ज़्यादा कुछ करना नहीं है। दो एग्जाम्स होती है, मैं अभी पूरा आपको कंप्यूटर स्क्रीन में ले जाके दिखाता हूँ। तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ।
में और आपके पास दो तीन साल का क्लिनिकल एक्सपीरियंस है, आप बहुत अच्छा हो और आपको लगता है कि आपको ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में और बाहर जाना है या जाने का मन है या बाहर जाके काम करना है या आपको लगता है बाहर आपको पोटेंशियल ज़्यादा मिलेगा, इंडिया में इतना सैलरी नहीं मिल रही, इतना अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिल रहा है, तो मैं आप लोगों को आज इस वाले वीडियो में आपको बताऊंगा, दिखाऊंगा कैसे आप ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड की कंबाइंड Registration ले सकते हो और वहाँ पे वर्क वीज़ा पे जा सकते हो ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड पे, ठीक है। सो सबसे पहले आपको इस वाले वेबसाइट में जाना है, ओकांस, ठीक है, Optometrist Council for Australia and New Zealand, ठीक है। उसके बाद जाके ओवरसीज़ Optometrist निकालना है। निकालने के बाद ये आपकी, आपकी पेज खुल जाएगा। इस पेज पे आपको क्या करना है, माइग्रेशन पे क्लिक करते ये आएगा, देखो overview of the assessment process, overseas optometrist, are you an overseas trained optometrist who want work as an optometrist in Australia New Zealand. So यहाँ पे आपको आ, कितना पैसा लगेगा वो दिखा दिया जाएगा, तो मैं आपको दिखा देता हूँ कितना पैसा लगेगा। सो ये है सारे यहाँ पे आ, जो कॉम्पिटेंसी टेस्ट होती है ऑप्टोमेट्री के एग्ज़ाम की, उसमें जो जो फ़ी लगेगा ये फ़ीस यहाँ पे पूरा एक्सप्लेन्ड है, को कितना फ़ी पे करना है, कब क्या पे करना है, डेट वगैरह सारा इसमें दिया हुआ है, ठीक है। अब back to the topic. So क्या आप एक, आपको क्या क्या चाहिए होगा? सबसे पहले आपको एक बैचलर डिग्री चाहिए ऑप्टोमेट्री में, अगर आपके पास है तो आपको क्या करना है, ये फॉर्म टू को फिल करना है, ठीक है। फॉर्म टू को फिल करना है। ये फॉर्म ये रहा कि नाम, basic information, passport detail, Registration process, ये सारे, ये सारे चीज़ें आपको इनको प्रोवाइड करनी होगी। यहाँ पे लिस्ट है। उसके बाद आपको एक पेमेंट करनी है थर्टी पाउंड का, जो लगभग दो हज़ार रुपये इंडियन है। उसके बाद पे करने के बाद आपको दो हफ्ते के अंदर अंदर वो लोग आ, आपकी डिटेल्स चेक करके आपको नहीं सॉरी फोर वीक्स के अंदर अंदर आपको ये डिटेल चेक करके रिप्लाई बैक करेंगे कि अगर आप एलिजिबल है कि नहीं है, ठीक है, एग्ज़ाम में बैठने के लिए। तो एक रिटन एग्ज़ाम होता है, एक क्लिनिकल एग्ज़ाम होता है। इसमें अगर आप पास करते हो फिर eligible to apply for limited Registration in Australia और provisional optometrist scope in practice in New Zealand. उसके बाद आपको दो देशों में आपको प्रैक्टिस करने के लिए लाइसेंस Registration करने के लिए मिल जाएगा। उसके बाद अगर आप उसमें पास होते हो फिर पॉजिटिव स्किल असेसमेंट इशूड होता है आपके पास, आपके पास लाइसेंस आ जाता है, फिर आप apply for general skill migration, उसके बाद आप वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हो। फिर ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड में जाके जॉब कर सकते हो। इस दौरान आपको दो चीज़ ध्यान रखना है, डॉक्यूमेंटेशन, फ़ीस और आपको जॉब ढूंढनी पड़ेगी जब आप ये चीज़ अप्लाई करोगे। तो इतना ज़्यादा टफ नहीं है, पर आपको गो थ्रू करना पड़ेगा सारे पेपर वर्क से। यहाँ पे आप इस वेबसाइट में जाने के बाद आपको सारा इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मिल जाएगा। ये फॉर्म है जो मैं बता रहा था अभी, application for competency in optometry examination eligibility assessment. इसमें ईमेल एड्रेस वगैरह भी है, एग्जाम मैनेजर, सारा चीज़ें क्या क्या चाहिए सारा चीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है। आप ईमेल करके भी पूछ सकते हो। और इनकी फ़ोन नंबर मैं यहाँ पे शो कर देता हूँ, जैसे आप यहाँ पे तो यहाँ पे फ़ोन नंबर वगैरह, ईमेल एड्रेस वगैरह है। अगर आप कनेक्ट करना चाहते हो इजीली आप कनेक्ट हो सकते हो। और मैंने तो फ़ीस आप लोगों को दिखा दिया ही है। बैक टू एग्जामिनेशन, सो यहाँ पे एग्ज़ाम फ़ीस, कब एग्ज़ाम होगी, कहाँ एग्ज़ाम होगी, कैसे आपको क्या क्या क्वेश्चंस आते हैं, कॉन्टैक्ट डिटेल्स सारे यहाँ पे दिया हुआ है, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। ऐसे इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेशन रिलेटेड, हेल्थ केयर के रिलेटेड वीडियोस वगैरह देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लोगों के साथ शेयर करिए और बने रहिए मेरे साथ। मैं ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस वगैरह आप लोगों के लेके आऊँगा। प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। Thank you very much. तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए।